पोको F1 के लिए पिक्सल एक्सपिरेंस प्लस एडिशन का जो है बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट आ गया और मेरा फिलाल यह फर्स्ट वीडियो है पिक्सल एक्सपिरेंस का यहां पर आपको कम्प्लेट रीवी दूँगा साथ साथ आपको इंस्टोलेशन भी देखने को मिल है तो देखेंगे पर्फूमेंस जो हमें कैसी देखने को मिल जाते और बैटरी वी अब दी तो सारी चीज़गारें हम बात करेंगे चलिए बीड़ो हम स्टार्ट कर लेते और देखते हमें जो है किस तरीके से पर्फूमेंस मिलती इसके अंदर Android वर्जन हमारा 11 मिलता इसके अंदर और 5 जुलाई 2020 की लेटे सेक्योडी पैच मिल जाती है करनल आपका इसके अंदर जो है 4.9 बेज यहां पे एट्यूट ओफी जो है करनल इसके अंदर आपको देखने के यहां पे मिल जाता इस पिक्सल एक्सपिरेंस के इस अपडेट के अंदर अगर हम यहां पर चले स्टेडस बार के तरफ तो स्टेडस बार जो है आपका बिल्कुल नॉर्मल साइसे फिलाल देखने को मिलता है लेकिन टाइल से कर आप देखोगे तो यहां पर जो है किस तरीके से काम कर रहा है तो आप देख सकतो यहां पर जो स्क्रिन डिकोडर है काफी स्मूध काम कर रहा है यहां पर हमें जो है लैग देखने को नहीं मिलता है तो आप राम से यूज़ कर पाओगे इसका और वॉल्म पेनल जो है आपका यहां पर फिर रहला एक्स्पैंड हो जाता है आप जाएयाक मिल जाएक और यहां वहाँ को ऐसे जदो है वहाँ को आपको फोकर चलीजर विए आपको यहां ही स्मूद बाकि last में जो है clear all option देखने को यहां पर मिल जाता है अगर आप चैमरी की बात के लिए तो डिफोल्ट केमरे में आपको देखने को मिलता है इसके अंदर आप इंस्टोल कर ले ना जीके एट पोईंट वन बिल्कुल इससे काम करता है अब आपको मिल जाता है जाता है जाता है यहां पर प्लेश्टोर की तरफ चले तो प्लेश्टोर आपका बिल्कुल सटफाइड इसके अंदर आपको मिल जाता आप बैंकिंग आप आराम से यूज़ कर पाऊगे और कालिंग के अंदर क्या है कि कोई दिखका देखने को नहीं मिलिए और चलते हैं वाइफ़ी प्लस उट पॉर्स पोस्पोट सेयम पे आपका काम कर रहा है और और कनेक्टे डिवाइस के अंदर आमाला यहां पे कास्ट है यह बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा तक याप यूज़ कर पाओगे अपे नोटिफिकेशन में यहां पर चलते हैं तो यहां पर आपका प्रोफाइल मिल जाता है और उसके नीचे आपको बैटरी सेवर मिलता है और इसी के अंदर इस्ट्रीम बैटरी सेवर का भी ऑप्सन दिया बैटरी बाहर आपको मिल जाता है अगर हम बैटरी की बात करें टू आवर फुल ब्राइटनेस पर वीडियो प्ले करने के बाद यूज़ कर पाओगे ग्रिड आपको देखनें की मिल जाएंगे यहां पर आपका यहां पर सो ऐखनेखने को मिल जाता इसके अंदर मी Kai उसके नीचे auf PCs new at ऐस्ट झो आपड़ी काम करता था वाफ्यूंत को lock screen के अंदर आपका यहां पर media cover art मिल जाता है music visualizer मिल जाता और ambient display की settings यहां पर मिल जाती है ति यह सारी सीज़े आपको देखने को मिलने वाली यहां पर double tap work काम कर रहे है tap to sleep मिल जाता है back on plug मिल जाता है VR मिल जाता है यह सारे options आपको display में मिलेंगे sound में अगर जाओगे तो sound के अंदर आपको यहां पर vibrator call मिल जाता है and live caption मिल जाता है other sound and vibration दिया गया यहां पर बाहर अगर हम यहां पर चलते इसके security के तरफ तो security के अंदर आपको fingerprint मिल जाता face unlock और app लोग को जो है इस update में remove कर दिया गया है आगे की future update में वापिस एड़ किया जाएकर कुछ problem के विज़े से remove है बाकि आपका जो यहां पर पैटन साइज है यह भी देखने कि इसके अंतर मिल जाता है वहीं fingerprint के बाद करें तो response काफी fast fingerprint का आप देख सकतो यहां पर काफी fast response मिल जाता और आपका जो face unlock है आयर face unlock काम कर रहा है लेकिन यहां पर थोड़ा सा scan करता है लेकिन फिर भी जो है fast मिल जाता उतना जदा delay नहीं मिलता आयर face unlock आपका काम करता है और screen lock settings मिल जाती screen time out यह जासे कि normally सभी में सेम मिलता है यहां पर आपका जो face unlock है उसकी settings आप यहां पर देख सकतो और बाकी app लोग तो आगे future edit में वापीस add किया जाएगा और digital well-being का support जैसे की देखने को मिल जाता है इसके अंदर में और आपका जो system है इसके अंदर आपक जाता है और यहां पर देखने को मिल जाता है और बाहर अमारा button को option है जिसमें यहां पर भी दिया गया system navigation और बाहर power menu को भी यहां पर देखने को मिल जाता है आपका बाकी आपकी power menu के option और एड़ कर सकते हो आप वोलिम के आपको मिल जाते हैं यहां पर बैक डिवाइस एंसर को यह सारी चीज़े क्लिक टू परिशन स्क्रीन सोट यह सारी चीज़े मिल जाता है स्टेटस बार में आपका नेटवर्क ट्राफिक इन मोनिटर मिल जाता है जो कि आप अगर आपको डाउनलोड कर लेना है इसके अंदर इंक्लूड़ रहता अलग से करने के जरूर नहीं होती पिक्सल रॉम बे तो उसके बाद आपको चलने रिकवरी पे रिकवरी पे जाने के बाद अपने जाने के लिए अपने फोन को को ओफ कर दो एन वॉल्म अप एन पावर रॉटन को होल्ड करके थोड़ी दिर रखना है तो रिकवरी पे आ जाओगे उसके बाद आपको वाइप पे जाने एडवांस वाइप पे और यहां पर आपका डॉल्विक कैस्टम वेंडर डेटा इन पांच ओप्सन को सेलेक्ट क कर देना खोड़ी देर यहाँ पर अपको यह गॉल्वक साथ और ऑसके बाद आपको फोन और आपको यहां यहां पर कॉंपली कर लिक कर लेना पहले हैं और इसके अंदर जो है आपके जो प्रेस्टो बिली हें और यह सभी उपने यहां पर श्रूद एंट एक्स्टीम पर खेलने वाले हैं और बात करें इसके पर्फॉमिंस के मामले में तो पर्फॉमिंस जो है मुझे फिलाल यहां पर जो है काफी अच्छी लगी एंटू टू टू स्कोर पर आप देखें तो काफी तगड़ा यहां पर हलाकि बाकि जैसे यह पिक्सल के एक और आता है यह प्लस है विदाउट प्लस वाला जो है नॉर्मल पिक्सल एक्स्टीम उसमें कर्ष्ण मैसन आपको नहीं मिलता हलाकि इसके अंदर थोड़े प्लत आपको मिल जाते है अगर आप यूज करते हो इस तरीकी रोम तो काफी बैस्ट के साथ यहां पर फिलाल आपको काफी जवर्दस परफॉमेंस के साथ यह मिल जाता है अगर आप यहां पर गेमिंग भी करते हो काफी तरीके से गेमिंग कर पाओगी बाकि यह रोम जो है काफी अच्छी आती है इस बिल्कुल स्टॉक एंड्रोइड आपको मिल जाता है ज्यादा क कर लीजे ताकि एकली वीडियो जब भी अप्लोड करू उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए थैंक्स फोर वाचिंग